नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, सिर्फ सात दिनों में मिलेंगे अद्भुत परिणाम। सफ़ेद बाल काले होंगे, झड़ते बाल रुक जाएंगे, घने और लंबे बालों के लिए वरदान है ये फूल। जी हाँ, आइए आज हम सभी इसी बारे में जानते हैं। जब बाल झड़ना शुरू होता है तो शुरुआत में यह इतनी ज़्यादा नहीं झड़ता है और हम इसे एक मामूली बात समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन बालों का गिरना समय के साथ साथ बढ़ता चला जाता है और कुछ ही दिनों में यह दुगनी रफ्तार पकड़ लेता है, जिसकी वजह से पहले के मुकाबले हमारे सर पर बाल कम हो जाते हैं और पतले भी दिखाई देने लगते हैं। आज हम जो बताने जा रहे हैं उसके परिणाम इतने अच्छे हैं कि सिर्फ सात दिनों में आपकी बालों की सभी समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा आपको। अलग अलग लोगों में बालों के झड़ने की वजह भी अलग अलग होती है, लेकिन उम्र से पहले बालों का झड़ना और गंजापन आ जाना आज के समय में एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है। अक्सर तरह तरह के प्रयासों के बाद भी जब हमें कोई अच्छे परिणाम नहीं मिलते हैं तो हम बाज़ारों से मिलने वाली चीज़ों को इस्तेमाल करने लगते हैं, जिससे यह समस्या और भी बढ़ जाती है। गुड़हल फूल है फ़ायदेमंद। जी हाँ, गुड़हल फूल अपने आप में एक चमत्कारी औषधि है। यह बालों से लेकर त्वचा और शरीर में लगभग 40 से अधिक बीमारियों को पूरी तरह से ठीक करने के लिए बहुत उपयोगी होता है। इसका इस्तेमाल करने से हमारे बालों को मजबूती मिलती है। इसका प्रयोग करने के लिए इसमें अरंडी के तेल मिला करके नुस्खे तैयार करने होते हैं। तेल बनाने की विधि जान लीजिए। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले दो गुड़हल के फूल और दो गुड़हल की पत्तियों को हाथों की सहायता से बारीक काट लें चाकू से। फिर इन्हें लगभग 100 मिलीलीटर अरंडी के तेल में डालकर सात दिन के लिए किसी कांच के जार में भरकर धूप में रख दें। धूप में रखने से गुड़हल में मौजूद सारे पोषक तत्व तेल में पूरी तरह मिल जाते हैं। सात दिन बाद यह नुस्खा तैयार हो जाता है। अब इसको उपयोग करने का तरीका जान लीजिए। इसका इस्तेमाल करने के लिए तैयार इस मिश्रण को अपने हाथों में लेकर उंगली की सहायता से अपने बालों की जड़ों में लगाना है और उसके बाद लगभग 10 से 15 मिनट तक हल्के हाथों से मसाज करना है। ध्यान रहे, बालों को बहुत हल्के हाथों से मसाज करना है। ज़्यादा जोर लगाने से बालों की जड़ें कमज़ोर होती हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा खिंचाव होने से बाल टूटते हैं। तेल का इस्तेमाल बालों को धोने के दो घंटे पहले करें और अगर आप चाहें तो इसे रात भर के लिए अपने बालों पर भी लगा रहने दें। ऐसा करने से बाल गिरना और गंजेपन की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। गुड़हल के अन्य लाभों के बारे में आइए जान लेते हैं। कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर। सबसे पहले तो गुड़हल की पत्ती से बनी चाय एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करने में काफ़ी प्रभावी है। इसमें पाए जाने वाले तत्व आर्टरी में प्लेक को जमने से रोकते हैं, जिससे कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम होता है। गुड़हल के फूलों में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जो कोलेस्ट्रॉल कम करने के साथ ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है। इसके लिए इसके फूलों को गर्म पानी में उबालकर पीना फायदेमंद होता है। डायबिटीज, मधुमेह या डायबिटीज के लिए नियमित रूप से आप इसकी 20 से 25 पत्तियों का सेवन शुरू कर दें। ये आपकी डायबिटीज का शर्तिया इलाज कर देगा। इसका पौधा नर्सरी से आसानी से मिल जाता है और इसे आप घर में लगा सकते हैं। किडनी और डिप्रेशन में अगर आपको किडनी की समस्या है तो आप गुड़हल की पत्ती से बनी चाय का सेवन करें। इसी चाय का लाभ डिप्रेशन के लिए भी होता है। दिल और दिमाग को शक्ति देता है। जी हाँ, गुड़हल का शरबत दिल और दिमाग को शक्ति प्रदान करता है तथा ये आपकी मेमोरी पावर को बढ़ाता है। जो लोग बढ़ते उम्र के साथ मेमोरी लॉस होने की समस्या से परेशान हैं और जब कम उम्र में यादाश्त कमज़ोर होने लगे तो गुड़हल इस समस्या को दूर करने में भी बहुत ही कारगर है। गुड़हल की 10 पत्तियां और 10 फूल लें, फिर इन्हें सुखाकर और पीसकर उसका पाउडर बना लें और किसी एयर टाइट डिब्बे में बंद करके रखें। दिन में दो बार दूध के साथ उस पाउडर को लेने से आपकी मेमोरी पावर में काफ़ी इजाफा होगा। मुंह में अगर छाले हो गए हैं, जी हाँ, अगर मुंह में छाले हो गए हैं तो आप गुड़हल के पत्ते चबाएं, आराम मिल जाएगा। बालों की जड़ें मजबूत हों, जी हाँ, मेथी दाना, गुड़हल और बेरी की पत्तियां पीसकर पेस्ट बना लें। आप इसे 15 मिनट तक बालों में लगाएं, इससे आपके बालों की जड़ें मजबूत होने लगेंगी। सर्दी और खांसी, गुड़हल में अधिक मात्रा में विटामिन सी होता है। जब चाय या अन्य रूपों में इसका सेवन किया जाता है तो यह सर्दी और खांसी के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। इससे आपको सर्दी से जल्द राहत मिलेगी। बालों के झड़ने, बालों की ग्रोथ और शाइनिंग बालों के लिए। बालों के झड़ने की समस्या से लगभग हर कोई परेशान है। गुड़हल के फूल इस समस्या को दूर करने में बहुत ही कारगर हैं। ये न सिर्फ बालों का झड़ना रोकते हैं, बल्कि इसके इस्तेमाल से एक अलग ही शाइनिंग बालों में नजर आने लगती है। गुड़हल की छः से आठ पत्तियों को लेकर अच्छे से पीस लें। इसे सिर और स्कैल्प में अच्छे से लगाएं। तीन घंटे रखने के बाद गुनगुने पानी से धो लें। यह स्कैल्प को पोषण देने के साथ ही बालों की ग्रोथ में भी बहुत ही फायदेमंद होता है।
बुखार एवं प्रदर, ये बुखार एवं प्रदर में भी लाभकारी होता है। यह शरबत बनाने के लिए गुड़हल के सौ फूल लेकर के कांच के पात्र में डालकर इसमें 20 नींबू का रस डालें एवं ढक दें। रात भर बंद रहने दें। इसके बाद सुबह इसे हाथ से मसल कर कपड़े से इस रस को छान लें। इसमें 80 ग्राम मिश्री, गुले गाजबान का अर्क प्लस 20 ग्राम अनार का रस प्लस 20 ग्राम संतरे का रस मिलाकर मंद आंच पर पका लें इसको। सूजन, खुजली और जलन में गुड़हल का फूल सूजन के साथ ही खुजली और जलन जैसी समस्याओं से भी आपको राहत दिलाता है। गुड़हल के फूल की पत्तियों को मिक्सी में अच्छे से पीस लें तथा सूजन और जलन वाले हिस्से पर लगाएं। कुछ ही मिनटों में समस्या दूर हो जाएगी। पिंपल्स और मुहासों के लिए, अगर आप पिंपल्स और मुहासों की समस्या से परेशान हैं तो गुड़हल की पत्तियों को पानी के साथ उबालकर अच्छे से पीस लें और इसमें शहद मिलाकर पिंपल्स पर लगाएं। एनीमिया की समस्या और स्टेमिना बढ़ाए। जी हाँ, महिलाओं को अक्सर आयरन की कमी से एनीमिया की समस्या हो जाती है, लेकिन बहुत ही कम लोग यह बात जानते हैं कि गुड़हल के फूल से भी एनीमिया का इलाज संभव है। आप 40 से 50 गुड़हल की कलियों को सुखाकर फिर अच्छे से पीसकर उन्हें किसी एयर टाइट डिब्बे में बंद कर दें और रोज़ाना सुबह शाम एक कप दूध के साथ यह पाउडर लें। सिर्फ एक महीने में ही एनीमिया की समस्या दूर हो जाएगी और इससे स्टेमिना भी बढ़ती है। पाचन शक्ति के लिए लार में वृद्धि और पाचन शक्ति को बनाने और मुंह के छालों के लिए गुड़हल की तीन से चार पत्तियों को चबाना चाहिए, आपको लाभ होगा। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए जो जानकारी लेकर के आए थे ये गुड़हल के फूल के फ़ायदों से रिलेटेड थी। ये बहुत सारी बीमारियों में आपको कार्य करके देती है, जिसकी बदौलत आप ठीक हो जाते हैं इसके सेवन से। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।